बीच सड़क पर लड़की ने अपना बर्थडे सेलिब्रेट किया। वहीं पर उस लड़की ने केक भी काटा और फिर अपने दोस्तों के साथ मिलकर कई गानों पर जमकर डांस किया। आजकल कोई भी, चाहे वो लड़की हो या लड़का, चाहे कोई बुजुर्ग भी क्यों ना हो, ट्रेंड में आने के लिए कुछ भी कर जाने को तैयार हो जाते हैं। इसी कड़ी में एक लड़की ने भी बीच सड़क पर केक काटा और उसके बाद उसके साथ वो हुआ जो उसने कभी सोचा भी नहीं था। उसके साथ आखिर क्या हुआ होगा वो सब आपको आगे के वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो का अंत तक पूरा देखें। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Junction और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। आजकल कोई भी व्यक्ति चर्चा का विषय बनने के लिए कुछ भी कर जाने को तैयार हो जाता है। फिलहाल तो Instagram रील्स का क्रेज तो हर युवा पर खूब चढ़ा हुआ है। लड़की हो या लड़का, फेमस होने के लिए कुछ भी कर रहे हैं, चाहे उसके बदले उनके साथ कुछ भी हो जाए। इसी कड़ी में एक लड़की ने भी बीच सड़क पर अपना बर्थडे सेलिब्रेट की। उस लड़की ने न सिर्फ वहां पर केक काटा बल्कि जमकर डीजे लगाकर अश्लील गानों पर डांस भी की। वहीं से आते जाते सभी लोग उन लड़कियों को देख रहे थे। इस लड़की ने डांस तो किया ही, बल्कि उसका वीडियो भी बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दी। जब यह वीडियो थाने तक पहुंचा तो फिर पुलिस वालों ने मामले को जल्दी से संज्ञान में ले लिया, लेकिन पुलिस ने सिर्फ लड़की के लड़के दोस्त को ही गिरफ्तार किया, जिसने यह वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर डाला था। उसे गिरफ्तार कर लिया, फिर तो बवाल ही हो गया। लोग यही पूछने लगे कि ये कैसा इंसाफ है। ये तो बस एक तरफा इंसाफ हुआ, जहां लड़कियों को छोड़ दिया गया और उस लड़के को पकड़ लिया गया। उसकी गलती सिर्फ यही थी कि उसने उन लड़कियों के कहने पर उनका वीडियो बनाया। ये सब सुनने के बाद पुलिस इन लड़कियों को भी गिरफ्तार कर लेती है। आपको बता दूं कि यह लड़कियां गाजियाबाद की ही है और वहीं पर गाजियाबाद एलिवेटेड रोड पर कार खड़ी करके बर्थडे पार्टी एंजॉय कर रही थी। अपने दोस्त विजय से इसका वीडियो भी बनवाती है और उस वीडियो को इंटरनेट पर भी शेयर कर देती है, जिसके बाद पुलिस ने मामले को जल्द ही संज्ञान में ले लिया और बड़ी कार्रवाई की। उन डांस करने वाली दोनों लड़कियों और उनके साथी युवक को गिरफ्तार कर लिया। इतना ही नहीं, जिस गाड़ी पर लड़कियों ने केक काटा था उस गाड़ी को भी पुलिस ने जब्त कर लिया और एक हज़ार का चालान काट दिया। वो गाड़ी उन लड़कियों की नहीं बल्कि उसके दोस्त का था। दरअसल ये पूरा मामला तीन दिन पुराना है। गाजियाबाद के एलिवेटेड रोड पर दो लड़कियों का वीडियो सामने आया है, जहां दोनों लड़कियां कार के ऊपर केक रखकर काट रही थी। सिर्फ केक ही नहीं काटी है बल्कि खूब अश्लील गानों पर जमकर डांस भी करती है और उस डांस का वीडियो उनका साथी बना रहा था, जिसे उन लोगों ने वीडियो को सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर भी किया। जब पुलिस ने इन तीनों को गिरफ्तार कर लिया तो लोगों ने पुलिस वालों पर सवाल खड़े कर दिए कि इसमें गलत क्या है। तो इस पर वहां के एडीसीपी रामानंद कुशवाहा कहते हैं कि जिस एरिया में लड़कियों ने केक काटा है वो एरिया बिल्कुल भी ठीक नहीं है। उन लड़कियों के साथ कभी भी कुछ भी हो सकता था। सबसे बड़ी बात कि रोड पर गाड़ी पार्क करना ये कहीं से भी सही नहीं है।
कभी भी एक्सीडेंट हो सकता है, इसीलिए पुलिस प्रशासन ने इन तीनों के ऊपर कार्रवाई की। और रही दूसरी बात, तो पहले से ही वहां पर ऐसे मामलों को लेकर पुलिस ने सख्त निर्देश जारी किए थे। पुलिस ने कहा था कि कोई भी अगर ऐसे बीच सड़क पर हुड़दंग या मस्ती करेगा तो उसके ऊपर सख्त कार्रवाई किया जाएगा। आपको बता दूं कि गाजियाबाद पुलिस अपने निर्देशों पर कायम रहते हुए करीब 55 युवकों को ऐसे मामलों में गिरफ्तार किया है। क्या ऐसी हरकत करना, वह भी रात में बीच सड़क पर, सही है? और फिर बाद में बोला जाएगा कि पुलिस प्रशासन अपना ड्यूटी नहीं करती है। इस पूरे मामले को लेकर आप किस नज़रिए से देखते हैं, अपना सुझाव दें। इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहिए Janta Junction. वीडियो को लाइक शेयर करें। धन्यवाद।